लगबग पचास अज्जार की संख्यावाली अल्लाउद्दीन खिलजी की सेना ने जालोर पर हमला कर दिया था उस समय महाराज कानरदेव के पास मात्र पांच अज्जार की सेना मूतोड जवाब देने के लिए मौजूद थी ऐसे में अपनों का धोका और अंच समय तक अपनी भाद्दूरी से दुश्मनों के छक्के छुड़ा देने वाले जालोर के महाराज की कहानी बहुत दिल्चस्प है ये कहानी अपने साथ एक ऐसे वीर को भी लिये हुए है जिस पर खिलजी की बेटी का दिल आ गया था लेकिन उन्होंने दुश्मनों से हाथ न मिला कर युद्ध भूमी में वीरगती को प्राप्त करना ज़्यादा बहतर समझा तो आईए दोस्तों जानते हैं जालोर के युद्ध का इतियास जिसमें अपनों का धोका देना बना हार की एक बड़ी वज़े स्वतनता को खत्म करने का फैंसला कर लिया था इस स्वतनता को खत्म करने के लिए उसने राजपूता ना राज्यों पर हमला शुरू कर दिया इसी क्रम में सुल्तान ने हमीर देव चोहान को हरा दिया उन्हें हराने के साथ ही उसने रंधंबोर किले पर अपना कबजा जमा लिया यह रंधंबोर का युद्धी था जब खिलजी ने किले को अपने अधिपत्ते में ले लिया उसके कदम अभी यहीं नहीं रुके उसने इसके बाद सिवाना किले पर भी कबजा कर लिया यह उसने सिवाना युद्ध में महारा सूतल देव को हरा कर प्राप्त किया था खिलजी लगातार युद्ध जीत रहाता इन दोनों किलो पर अपने नाम का जंडा फेराते हुए वह आगे जालोर की तरफ अपनी सेना के साथ बढ़ा पहले अलाउद दिन ने अपनी सेना को जनरल उलू खान और नुसरत खान के नेतरतु में गुजरात पर विजे पाने के लिए भेजा उसकी इस भेजी हुई सेना ने रुद्र महाले और सौमनात मंदिर को बरबरतापून तरीके से लूट लिया इसके अलावा उन्होंने सौमनात मंदिर में मौजूद शिवलिंग को द्वस्त कर दिया और उसे कई टुकडों में तोड़ दिया उसकी सेना इन शिवलिंग के किये हुए टुकडों को लेकर जब वापस जा रही थी तब इस बात की खबर महाराज कानरदेव को पड़ी तो उन्होंने इस पर तुरंद कारेवाई का फैंसला लिया जब सैनिक दिल्ली के रास्ते में ही थे तब महाराज कानरदेव ने उनके उपर हमला कर दिया और उसकी सैना को हरा दिया महराज ने सैनिकों को हराने के बाद उनसे शिवलिंग के टुकडों को छीन लिया और उन्हें अपने साथ जालोर ले गए वहाँ जाकर उनोंने उन शिवलिंग के टुकडों को गंगाजल से धोया और ततपस्चात उन टुकडों को जालोर के मंदर में इस्तापित कर दिया इन सब चीजों के पीछे एकोर युद्ध छिपा हुआ था अगर कानरदेव प्रबंदन द्वरा लिखित पदनाबन के अनुसार कानरदेव के पुत्र वीरमदेव युद्ध के समय सुल्तान के कोर्ट में मौजूद थे इसके बाद सुल्तान ने अपने कोर्ट में महराज को बुलाया इस निमंतरन के बाद कानरदेव ने अपनी जगए अपने बेटे वीरमदेव को कोर्ट में भेजा सुल्तान ने उन्हें मारने के लिए शडियंतर रचा अपने शडियंतर के अनुसार उन्होंने पंजा प्रतियोगिता के दोरान उन्हें मारने का प्लान बनाया सुल्टान ने पंजा लड़ाने की एक प्रतियोगिता रखी उसे लगा कि वह प्रतियोगिता में उन्हें हरा देगा लेकिन वीरमदेव ने भी कोई कच्ची गोटिया नहीं खेली थी उन्होंने पंजा प्रतियों गिता में सामने वाले प्रतिदंदी को हरा दिया वीर वीरमदेव को देखकर खिलजी की बेटी राजकुमारी फिरोजा को उनसे प्यार हो गया वह उनकी बहादुरी की कायल हो गई दोस्तों आपको बता दे राजकुमारी फिरोजा सुल्तान की बेटी थी लेकिन सुल्तान की बेगम से नहीं वह हरम की एक वैश्या और उसकी बेटी थी अपनी बेटी की इच्छा जानने के बाद सुल्तान ने वीरमदेव को अपना दामाद बनाने के बारे में सोचा अपनी बेटी के विवा का परस्ताव लेकर वह वीरमदेव के पास पहुचा लेकिन वीरमदेव ने इस परस्ताव को सुनते ही ठुकरा दिया इस तरह वह पहले से और भी ज़्यादा जला गया वह पहले से जालोर पर कबजा जमाने के लिए युद्ध की फिराक में था अब तो वीरमदेव के प्रस्ताव ठुकराने के बाद उसे एक और भाना मिल गया सन 1310 में अल्लाउदीन ने अपनी सैना जालोर में आकरमन के लिए भेज दी दिल्ली से भेजी गई सैना ने शुरुवात के साथ दिनों में अनेकोबार किले की सुरक्षा को तोड़ने का प्रियास किया लगातार हो रहे इन हमलों से कानरदेव उनका भाई मलादेव और बेटा वीरमदेव कही न कहीं जुझला उठे थे लेकिन उन्होंने अभी भी हिम्मत नहीं आरी थी लेकिन आठवे दिन उन्होंने एक बार खिलजी की सैना को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया इसके जवाब में खिलजी ने इस बार और अधिक संख्या में सैना बेजी इस सैना का नेत्रत उकर रहा था मलिक कमाल अलदिन गुर्ग इसे खिलजी के सबसे बहतरीन जनरल में से एक माना जाता था प्रबंथ के अनुसार खिलजी की सैना से निपटने के लिए महराज ने दो दलों में अपनी सैना को बार दिया था पहला दल मलादेव के नेत्रत में वदी की और तैनात हो गया दूसरा दल वीरमदेव के नेत्रत में बद्रूजन में युद्ध के लिए तैनात हुआ दोनों के नेत्रत में गटित दलों ने वापस दिल्ली की सैना को धीमा कर दिया था लेकिन कुछी दिनों में कमाल अलदीन की सेना जालोर में प्रवेश करने में सफलो गई ऐसे में अंत्रय महराज को दोनों दलों को वापस जालोर बुलाना पड़ा उन्हें विचार विमर्ष करने के लिए मलादे और वीरमदेव को बुलाना पड़ा कमल अल्दीन ने कई किलो पर अपना अधिपत्ते जमा लिया इसके साथ ही उन्होंने ब्लोकेड करना भी शुरू कर दिया लेकिन उनकी यह रणिती नाकाम्याब हो गई इसकी एक बड़ी वज़ती ऐसमें बढ़सात का होना और साथ ही महराज को साउकोरत वरत दी गई मदद माना जाता है कि जालोर में महराज की हार का कारण एक धोके बास सायक था दरसल धैया राजपूत बीका ने महराज के सारे भेज जाकर दुश्मनों को बता दिये वो कहते हैं ना घर के बेदी लंका ढ़ाए यहां भी कुछ ऐसा ही हुआ बीका के इस धोके की वज़े से जालोर को खिलजी ने अपने कबजे में कर लिया दुश्मनों ने बीका से यह कहकर मदद ली थी कि अगर वह उनकी मदद करता है तो वे उसे जालोर की राजगदी पर बिठा देंगे सत्ता के लालच में उसने उन्हें किले के सबी रास्तों के भेद बता दिये जब बीका की पत्नी हीरा देवी को इस बारे में पता चला तो वह आगभबुला होगी अपने पती द्वारा अपने ही लोगों को धोका देने की बात वह गले नहीं उतार पाई उन्होंने अपने पती की हत्या कर दी और कानड़ देव को अपने पती द्वारा दिये गए धोके से अवगत कराया लेकिन जब तक उन्हें इस बात की खबर लगी तब तक दुश्मन पहुँच चुके थे और इस प्रकार महाराज कानरदेव अपने ही लोगों से मिले धोके की वज़े से आर गए जिसके बाद महल की सारी महिलाओं ने जोहर में अपनी जान त्याग दी कानरदेव प्रबंद के अनुसार गुस्पेटियों ने महल में मौजूद कानास्वामी मंदिर में पहुशने में पास दिन लगा दिये महराज और उनके आखिरी पचास सैनिक मंदिर की रक्षा करते हुए वीरगती को प्राप्त हो गए तो दोस्तो यह था जालोर के महराज कानरदेव की वीरता का इतियास वीडियो के बारे में अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें धन्यवाद दोस्तो दोस्तो इसी तरह के इंटरस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल दा हिस्टॉरिक भारत को अभी सब्सक्राइब करें और बैल आइकन का बटन दबा दे जिससे आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल सके धन्यवाद दोस्तो